दोस्तो आज हम बात करेंगे एल्यूमिनियूम फॉयल कंटेनर विर्नस के बारे में दोस्तो आज कल हर चीज होम डिलिवरी में आने लगी है इवन फूड भी आज कल हम जादा से ज़्यादा होम डिलिवर करते हैं इसके अलावा अगर हम सफर पर जा रहे हैं तो वहाँ पर भी हम फूड साथ में लेके जाते हैं तो जिस कंटेनर में यह फूड आता है उसे कहते हैं एल्यूमिनियूम फॉयल कंटेनर दोस्तो इसकी खासियत ही होती है कि इसमें फूड जो है वो गरम का गरम रहता है ताजा रहता है और सबसे अच्छी बात यह है कि यह जो कंटेनर होता है यह रिसेकलेबर होता है तो इससे पोलुशन का भी कोई खत्रा नहीं होता है आए दोस्तो अब हम देखते हैं कि इस बिजनस को करने के लिए कौन से मशीनरी के आउशकता होगी इसमें कितनी कोस्टिंग लगेगी इसमें कितने राव मट्रियल लगेगा इसमें कौन से लाइसेंस लगेगे आज हम इसी बारे में डिस्केशन करेंगे तो दोस्तो बने रहे ये वीडियो में अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करतीजे और दोस्तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजेगा आएट दोस्तों देखते हैं इस business के बारे में दोस्तों अगर बात की जाए इस business को start करने के लिए area की तो आपको industrial area में ये business को start करना होगा लगबग लगबग आप इस business को करने के लिए 1500 स्वेर फिट से तो 2000 स्वेर फिट के एरिया में आप ये बिजनस को स्टार्ट कर सकते हैं उस एरिया में आपको electricity भी commercial लेने होगी और वहाँ पर पाने की वेवस्था भी अच्छी खासी होनी चाहिए तो आएए दोस्तो अब हम देखते हैं कि इस बिजनस को करने के लिए हमें कौन सी machines के आपशक्ता होगी और कौन से वाले raw materials के आपशक्ता होगी दोस्तो इस बिजनस को करने के लिए दो टाइप की machines आती हैं एक होती है semi-automatic एक होती है fully-automatic अगर आप semi-automatic machine खरीबना चाहते हैं तो यह अपने बज़ेट के हिसाब से इन machines को करीद चकते हैं अब रहा सवाल इस business को यह machines को कैसे चलाते हैं तो दोस्तो जो अब आप machine खरीदते हैं तो वहाँ की जो उस company के इंजीनियर्स होते हैं वह आतर के आपको परस्नल लेवल पर इसका ट्रेडिंग देते हैं कि यह मशीन किस तरह से चलाई जाती है और इस बिजनस को किस तरह से किया जाता है दोस्तों अगर बात की जाए इसके राव मैटेरियल की तो आपको इंडियामाट.com पर देर सो इसमें पर केजी के हिसाब से इसकी ऐलुमिनियम ओईल शीट खरीदें होगी जो आप अपने बज़र के हिसाब से खरीच सकते हैं इसके अलावा आपको जरूरत होगी पैकिंग बॉक्सेस की जिसमें आप जब आपका प्रड़क्शन कंप्लीट हो जा तो जिन बॉक्सेस मे आपको इसमें रौ मट्रेल में जरूत होगी दोस्तों अगर बात की जाए इस बिजनस में लगने वाले मैन पावर की तो आपको सबसे पहले तो दो स्किल्ड वर्कर रखने होंगे इसके अलावा अधर जो काम होते हैं उसके एसाब से तीन अनिस्किल्ड वर्कर भी अगर रखने रखे तो भी चलेगा इसके अलावा जब आपका प्रोड़क्ट पोना बुनके रिडी हो जाता है तो आपको दो सेल्समेन भी रखने होंगे जो आपका प्रोड़क्ट की मार्केटिंग कर सके दोस्तों अगर बात की जाए इस बिजनस में लगने वाले लाइसेंस की त सिटी के अंदर आता है तो आपको नो पूलुशन का लाइसन भी बहुत जादा इसमें इंपोर्टन होगा इसके अलावा आपको लगेगा जीएस्टी का नमबर और जो भी आपके लोकल लेवल पर जो लेने होंगे दोस्तों अगर बात की जाए इसमें लोन की तो यह जो ब तो दोस्तों अब हम देखते हैं इस बिजनस में लगने वाली मार्केटिंग की बारे में दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे कि आपके टार्गेटेड़ कस्तमर इस बिजनस में कौन हो सकते हैं जैसे कि होटेल से रिस्टोरेंट है सुपर बजार है शोरूम से है वोलसेल इसके अलावा जहां पर ट्रेवल जादा होता है ऐसे इसमें जो होम डिलिवरी फूर बनाए जाते हैं वो लोग भी आपके टार्गेट कस्मर हो सकते हैं तो दोस्तों इसके मार्केटिंग के लिए आपको 2-3 पर्सन सेल्समें आपको रखने होंगे जो इन सारी जगों पर जा साथ ब्रैंड की जर्दा जरूवत नहीं है इसलिए आपको पैकेजिंग पर उतना ध्यान नहीं भी दिया तो भी चल सकता है लेकिन आपको मैनेफेक्चरिंग के साथ-साथ इसके मार्केटिंग पर भी उतना ध्यान देना होगा तो दोस्तों यह थी और बेसिक इंफरमेश अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को जड़ूर सब्सक्राइब कीज Diese और व्याइकन ज़रू दवाए ताकि आपको हमारी हार अपडेट्स इसी तरह मिलती रहें तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक केलिए वंदे मात झाल झाल